आने वाले वर्स 2024 चुनोतियों से भरे वर्स हैं और ऐसे में खास करके बिहार में लोगों की निगाएं हैं वहां के राजितिक प्रवारी स्कोले आज हमारे साथ हसुक चौदे जी हैं बिहार में मंत्री भवान निर्मान उनसे हम कुछ खास बात करें आपका स्वाजात है तेंक यू पहला सवाल है कि आप बहुत ही चुनोति भरे परदेश में परवारी बने हैं जहां जदियू किस्थिति आप से चिपी भी नहीं है क्या देखते हैं संगर्टिम कब क्या हो देखिए ऐसा है कि जब तक मजबूत चिनोती नहीं हो तो लड़ाई लडने में मज़ा नहीं आता है और जब नेता ने हमको यहां पर भेजा है तो कुछ सोंच समझ के भेजा होगा और हम यह मानते हैं कि अभी भी जार्खंड में स्टि जदियों के लिए बहुत पुटेंचियल है और अगर हम लोग सिस्टेमाटिक धंग से अगर काम करें वेल और्गनाइजड हो करके काम करें तो पार्टी का एक अच्छा परिनाम यहां पर निकल करके आएगा एक दौर था जब यहां सम्ता पाठी से लेकर के जदियों तक का जो कारकाल है और नितिजी जी जैसे नेताओं का एक जनाधार था राजद भी हम पासिटों के साथ ती राजद भी आज सिमट के एक सिक पर है तो जो आपके साथ गर्वन्दून के दो दद हैं मतला वापर राजद और आप तो दोनों दलों के समभावना यहां दिक्री और चुनोतियां आपको भाजपाज से दल से हैं देखे रहा है कि जब आप संगठन पर अच्छी तरह से काम जब कर लेते हैं और संगठन को आप धारदार बना लेते हैं तो हम समझते हैं तब आप किसी भी च इतना संगठन पर विगत कुछ वर्सों में ध्यान देना चाहिए था उस तरह का ध्यान जारखंड में संगठन पर जद्यू के द्वारा नहीं दिया गया कारण जो भी राव उस पर टिका टिपनी हम नहीं करना चाहते हैं लेकिन जो संगठन जिस तरह का धारदार होना चा कर रहे हैं हम समझते हैं कि रिजल्ट आएगा कुछ महिनत करना पड़ेगा कठना ही है इसमें दो मतनी है कि हम कहते हैं कि बहुत जारखंड is a cakewalk for JTO I don't accept that अगर हम काम अच्छे से खरेंगे तो हमको उमीद दिखती है यहां पर आप भाजबा से जब से आपके रिष्टे ठूटे हैं तब से आप एक वीपक्षी तल के रूप में हैं यहां पर जो वीपक्ष का समिक्रान है वो पॉरा हो जाता है मतलब यह दोनों पार्टियां मिलकर कि अगरेशा के मोचे पहर है वहां जदियू राजद का राजद है लेकिन बहुत टाकत के साथ नहीं है इस कंदूल में लेकिन जदियू का इस गडवंदन में कोई स्कूप नहीं लिखता है तो क्या करेंगे कैसे सीट माने नहीं नहीं लिखिए जब आप संगठं को अपन तो अगर हमारे पास वोट बैंक नहीं होगा तो कोई भी पिलिटिकल पार्टी या कोई भी अलाइनस हमको क्यों आड करेगी हमारे पास जब पर संगठन को मजबूत करने का प्रयास करें जब हमारा संगठन इस परिस्तिती में पहुंचेगा तो निश्चित रूप से दूसरे राजितिक दल भी चाहेंगे कि ये लड़कर कि हमारा वोट बिगाले नहीं हमारे एड़ करके हमको फर्दर एड़ करें और हमारे नेता का भी यही सोच है कि पूरे देश में विपक्षी एका के लिए वो पूरे राजियों का उन्होंने और हमें वांड़ी रहे हैं उन्होंने जारकर्णड आकर के मुखमंत्री को भी उन से भी बात किये तो हमको लगता है जब भी पक्षी एका बनेगा तो या तो लड़ेंगे या हम सप्लिमेंट करेंगे बड़ हमारे पास जब कुछ पूंजी होगी तब तो उस पूंजी को बनाने के लिए तो मैंनत कर रहे हैं जारकंड में बारत अरी को हम जा रहे हैं जाएंगे जो मुझे नितीजी से जो बात चीत हुई है पता नहीं प्रस्म पूछे और क्या जवाब दिये लेकिन हमको तो है कि वो सब लोग आ रहे हैं बारत को 2024 में बिहार को बिहार में क्या चुनोती देखते हैं 2024 के लोग सब बिहार में तो हमको नहीं लगता है कि बहुत बड़ा कोई चुनोती होगा क्योंकि बिहार में भातले जनता पाटी कि सीठे घटे गे अच्छी घास सीठे गे और जो 2024 के लिए नित्वित तो मानने के लिए तयार है पहले तो है कि सब लोग इकठा हूँ एक मानसिक रूप से तैयारी हो कि हम विपक्षी एका के रूप में हम आगे बढ़ें उसके लिए नितीज जी ने पुरे देश में घुम घुम कर लोगों से पाचित की है सब मानते हैं कि ये एक अच्छी पहल है ये एक अच्छी मुहीन है और अगर विपक्षी एका बनता है एक तकी बात होती है तो वो एक alternative के रूप में देश में मजबूती के साथ आएगा और उसी के लिए ये बारतारी को बैठर को रही है और उसमें नितीज जी का है कि बहुत से लोगों का ये भी था कि ये third front बने अगर नितीज जी का है कि नहीं main front में Congress के साथ बने क्योंकि Congress का एक pan India impact है और Congress को हम साथ लेकर चले ठीक है राज्यों में बहुत से अपनी अपनी परशानिया है लेकिन उसके बावजूद भी अभी तक का जो है उसमें हम Congress को साथ लेकर के आगे बढ़ना चाहाए अभी तो वियर अभी जो भी बात हो रही वो तो एक collective responsibility की हो जहां तक नितीज जी का सवाल है नितीज जी ने कई मंचों पर इन बातों को सपस्ट रूप से कहा है कि न वो प्रधान मंतरी बनना चाहते हैं न परधान मंतरी बनने के इच्छा रखते हैं और हम सिर्फ बख्षी एकटा के लिए प्ले आसरत हैं इसलिए किसी को दूसरे राजनितिक दल को ये confusion नहीं हो कि नितीज जी आगे बढ़ रहे हैं खुद अपना चेहरा बनाने के लिए उन्होंने हैं पर धान मंतरी बनने के इक्छा रखते हैं ये तो उन्होंने पांच दस बार सब लोगों को कहां है अब है कि चेहरा कौन बनेगा ये तो जब हम सब लोग मिल करके बैठेंगे एक मंच पर आएंगे तब उसके बाद पर चेहरा भी ऐसा नहीं है कि चेहरा बनने के लिए कोई अभी जब मोदी जी ही प्रधान मंतरी को मिदवार हुए थे तो मोदी जी का क्या क्वालिफिकेशन थे एक अस परस्ता है नहीं निए वट आइमीन तो से डाइट कि वैन मोदी इस परस्ता तो अब हो गई ना जब मोदी जी प्रधान मंतरी के मुदवार हुए थे तो मोदी जी के पास क्या क्वालिफिकेशन था देश का प्रधान मंतरी उनके पास तीन टर्म का मुखमंत्र क्वालिफिकेशन था ना कि तीन तर्म के बुझदा तो ऐसे वैसे तो हमारे यहां पांच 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 शेचे साथ साथ ठर्म के मुखमंत्री हैं तो इस दाड़ी दो क्वालिफिकेशन वी हमारे लिए बहुत इशो नहीं है हम लोग के लिए बहुत बड़ा इशो थे विजु जनता दल मतलब एक समय था जब जब निटीज जी और समाजवादी पार्टी और समता पार्टी तो बिजु पतनाय के घटक हुआ करते थे आज भाजबाग नदीक है विबक्षी एक तब बड़ा रोड़ा विजु जनता दल जो नहीं आप सकता भी बहुत नहीं आता गया नितिजी भी गया उरिशा पुराने सबंद भी है केसी आज जाते हो तो क्या भरुसा है कि ये लोग आ जाएंगे अब देखिए हेतू हेतू मदभूत में तो हम क्या बोलें इसमें अब भ बिजु वहां डवीन प्टा है जिसे बात भी हुई है इसलिए अमको लगता रास्ता बनेगा एक जो दोजाट चौविस का पहले जो दोजाट चौदा नहीं मुदी का जो उड़े का समय तो गुजरात मॉडल की बहुत जवर्जस किसी से बात आती थी और एक हिरोई्म जो मुदी का तयार हुआ वो गुजरात के प्लेटफॉर्म से और बैक्ग्राउंड से तयार होता है तो क्या विपक्ष में जद्यू यह कोसिशी करेगी कि एक ब्रांड बनाए जब बिहार को जिसको नितिस जी ने तिन तिन तरम चासर चलाया है उसको उसको ब्रांड बनाने क के डिस्करशन का पाट है न कि बिहार मॉडल बनेगा कि क्यों सा मॉडल बनेगा और किसको लेकर के हम कारिकरम करके जाएंगे जिससे कि हम भाति जनता पाटी को सिकास्त दे सकें वो तो strategy बनेगी जब सब लोग का मौ मिल जाएगा सब लोग एक साथ बैठ जाएगे ये तो एक प्रयास है ना जो हमारे निता कर रहे है तो हम समझते हैं कि ये प्रयास अभी तक सफल रहा है आगे भी सफल होगा तो वो बैठ चित करके बात चित करके ये सब का रास्ता निक लेखे बिपक्ष के पास सबसे बड़ा हड़ ये है कि ये जो हमारा संभिधान है और हमारे जो four फातिस थे जिन लोगों ने अज़ादी की लड़ाई को मच्बूती से लड़ी और उस अज़ादी की लड़ाई के बाद उनहोंने संभिधान का निर्मान कराया तो हमारे के निरमान का जो मूल उद्देश था उस उदेश में साफ साफ सम् Brushान में लिखा है चाहे वो बावासाब भीम रा वंमेदकर हो सब कोई मानते हैं इसको ऐसा देश का कुए नेता नहीं है जो बावासाब भीमराओ अम्बेतकर को माइनस करके राजनीत करता हो और ये कहता हो कि बावा साथ की बात जो है वो गलत है महात्मा गांधी को कोई देश का ऐसा प्लिटिकल पार्टी नहीं है जो ये मानता हो कि महात्मा गांधी की जो भूमिका रही अब्दुलकलाम अजाद के साथ भी यही है कि उन्होंने सिक्षा को इस देश में मजबूत करने का कोई भी इनको डिनाई नहीं करता है तो जिन विक्तियों ने इस संबिधान का निर्मान करा है और जिन्होंने इस संबिधान में यह प्रवदान किया कि अदेश धर्मिर्पेक्ष होगा इसका मतलब कि ये वेल थॉट प्रोसेस था हमारे फॉर फादर्स का जिन्होंने अजादी के लड़ाई लड़ी कि अंग्रेज इस देश को डिवाइड एन रूल करके राज किये उन्होंने इस देश में हिंदू मुसलिम म पूरी ताकत के साथ इस अंग्रेजों को खिलाफ लड़ाई लड़ रहे थे उसमें उन्होंने डिवाइड एन रूल की पदती को अपनाई रहे और उसके बाद हमारे फॉर फादर्स ने इसको धर्मिर्पेक्ष बनाई ये बूल हमारा जिसको बूलते हैं संबिधान का और उसको बदलने के लिए टू थर्ड मजॉरिटी दोनों पारलेमेंट में चाहिए दोनों हाउस में चाहिए तब जाके वो संबिधान बदला पाएगा तो वैसी स्थिती में जो ये लोग जो प्लिटिकल पार्टी अभी हैं जो ये हिंदुत का बार बार नारा देते हैं और ह कहीं न कहीं एक फ्रैक्शन को एग्रिवेट करने की कोशिश करते हैं और देश में फिर से डिवाइड एंड रूल जो बिबंताओं के साथ ये देश बना है उस बिबंताओं का फैदा उठा करके सत्ता प्रकाबिज रहना चाहते हैं वैसे लोगों से बड़ा थ्रेट है क् कि देश हमारा जो देश है जब से हम लोगों ने बच्पन से सत्नरायन भवान की पूजा सुनी हैं सत्नरायन भवान के पूजा के बाद हमारे जो पंडी जी आते थे बच्पन में जब हम लोग स्कूल में पढ़ते थे तो जैकारा करते थे धर्म की जय हो अधर्म का नास हो कहीं नहीं कहते थे पंडी जी कि हिंदू धर्म की जय हो जबकि आरती तो 17 भावन की पुजा की होती थे कहते थे धर्म की जय हो अधर्म का नास हो यह नहीं कहते थे कि खाली हिंदुत के प्रानियों में सदभावना हो मतलब कि जिनके जिनके अंदर प्रान है वो साप, विच्छू, नेवला सबके प्रान में जिनमें प्रान है प्रानियों में सद भावना हो भारत का हिंदुस्तान का कल्यान नहीं हो विश्व का कल्यान हो तो ये भावना है हमारी सनातन पदती का लेकिन लोग धर्म तो अपनाने की चीज है ना आज कोई हिंडू है कल कोई मुसलिम हो सकता है कल कोई मुसलिम है कल क्रिष्चन हो सकता है हाँ फार-टिडली कोई कही ने कंस्ट्यूचिन में लिखा है कि आप आधद निन तक रहिए 40 वरस तक आप हिंदू रहिए आप 41 वरस आप मुस्लिम बन सकते है 40 वरस हिंदू रहने के बाद आप क्रिश्चन बन सकते है धर्म अपनाने की चीज़ है धर्म थोपने की चीज़ नहीं है धर्म में जिसके उपर आस्ता हो जाए कभी कहां गुरू की हमसा गुरू मिलेगा हम तो ऐसे गुरू को जानते है जो मुस्लिम है और हिंदू सिस्टम को बिलीव करते है बहुत से लोग है ऐसे इस देश में तो ये देश तो भी मंताओं का देश है तो सबसे बड़ा चैलेंज हो है कि जो ये लोग बार-बार हिंदूत्य का लाइन ले करके और कहीं न कहीं जो हिंदू की भावना को बढ़का करके जो बेसिक इतोस है हमारे देश का कि धन मिल पे एक सेकलर जो कि सब को साथ लेकर चलने का जहां एद और पहले क्या होता था पहले होता था मुस्लिम के घर में जब एद बनती थी तो हिंदू के आँ से सवह जाता था अब हिंदू के आँ सवह भेजिये तो कहईगा ने ने आम आपका सवह नहीं लेगा आप तो का पे लाइए इस तरह की सब्सक्राइब करें इस पर सारी बाते रखें प्रभातकाबर.com विश्वास वही रवतार नहीं